LG ने अपनी नई LG W41 स्मार्टफोन सीरीज को भारत में लॉंच कर दिया हैं इस सीरीज के तहट LG 41, LG W41 Plus और LG W41 Pro स्मार्टफोन को लॉंच कर दिया हैं फोन की शुरुवाती किमत 13490 रूपए हैं LG W41 Single Storage Variant 4GB RAM, 400GB Storage के साथ आएगा इसकी किमत 13490 रूपए हैं वही LG W41 Plus स्मार्टफोन 4GB RAM और 180GB Storage option में आएगा इसकी किमत 14490 रूपए हैं जबकि LG W41 Pro स्मार्टफोन 6GB RAM और 180GB Storage के साथ आएगा इसकी किमत 15490 रूपए हैं इन तीनों स्मार्टफोन की विकरी आज यानि 22 फरवरी से हो गई है फोन के स्पेस को मेमरी कार्ड की मदद से आप 1TB के 1TB तक बढ़ा जा सकता हैं और इस यह तीनों फोन दो कोलर आप्शन में मैजिक ब्लू और लेजर ब्लू में आएगे RAM और स्टोरेस आप्शन को छोड़गा तीनों फोन स्पेसिफिकिशन के मामले हैं एक समाने LG W41 स्मार्टफोन की सीरीज में 6.55 इंच की फूल व्यूजन स्कीन दी गई है और प्रोसेजर के तोर पर फोन में 2.3 GHz Octocure MediaTek Lio G35 का सपूट दिया गया है फोन एंडरोट 10 बेस्ट आधारित होगा LG W41 सेरीज तीनों फोन के रियल पैनल पर कोईट रियल कैमरा सेटप दिया गया है इसका प्राइमरी कैमरा 48 मेगापिक्सल है इसके अलवा 8 मेगापिक्सल सूपर वाइल एंगल लेस ही 5 मेगापिक्सल मेक्रो लेस और 2 मेगापिक्सल डेट सेंसर का सपूट मिलेगा फोन के फ्रन्ट फैनल पर 8 मेगापिक्सल का कैमरा दिया गया है फोन High Dynamic Range HDR का सपूट मिलेगा पाउर बैकप के लिए फोन में 5000 की दमदर बैटरी दी गई है फोन में LG W41 स्मार्टपून का वर्जन 201 ग्राम है कनेक्टिवीटी के लिए फोन में वाइफाइ ब्लुटूस 5.0 यूस्बी टाइप-C का सपूर्ट मिलेगा फोन गूगल असिस्टन बटन, गूगल लेंस, AI Cam, अजू अब और फिंगर प्रिंट सेंसर, पंच होल डिस्पले, फेस अनलॉक और फास चार्जिंग के साथ आएगा